Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, हैप्पी रहें। डियर, आज भी एक मैसेज आया था, मैंने उसे पिन कर दिया है कि आपका पार्टनर जो है आ गया है। तो डियर, इसीलिए मैं कहती हूँ पॉजिटिव रहिए। और काफ़ी लोगों ने मुझे मैसेज करा है कि हमारा रियूनियन नहीं हुआ है, हमारा पार्टनर नहीं आया है दीदी। तो डियर, मैं आपको बता दूं कि आप लोग पॉजिटिव क्यों नहीं सोचते हो, क्यों मेडिटेशन नहीं करते हो, क्यों .iner work नहीं कर रहे हो, आप इधर उधर भगते हो। आप लोगों में से काफी लोग जो हैं यहाँ क्या वीडियो देखा, फिर आप लोग दूसरे जगह जाते हो, उस वीडियो को देखा, आपने क्या करा, आपने नेगेटिव नेगेटिव बातें सोच ली। तो क्या होता है कि जब आप पॉजिटिविटी को उठाते हो, उसके बाद में नेगेटिविटी को उठाते हो, वही चीजें आप मैनिफेस्ट करने लगते हो। तो इससे क्या होता है कि आपकी जो एनर्जी है वो नेगेटिव नेगेटिव चीज़ों को सोचने लगती है। तो काफ़ी लोगों का रियूनियन में प्रॉब्लम आ रही है। डियर, हमेशा पॉजिटिव सोचिए, चैंटिंग करिए, मेडिटेशन करिए। मैं हमेशा यही कहती हूँ कि हमेशा आपको पॉजिटिव रहना है। सेल्फ लव करो, अपने आप से सेल्फ लव करो, यूनिवर्स पर, डिवाइन पर सरेंडर कर दो। ओके, चलिए आज हमारा जो टॉपिक है वो है third party daily update. तो third party daily update में आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं इस थर्ड पार्टी के साथ में। अगर आपको लगता है कि आपकी लाइफ में कोई third party situation है, ये थर्ड पार्टी कोई रोमांटिक पार्टनर हो सकता है, कि कोई फैमिली हो सकती है, एक्स गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड कोई भी हो सकता है। डियर, आप अपनी सिचुएशन के हिसाब से मैच कर लीजिए कि ये थर्ड पार्टी कौन है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में ये थर्ड पार्टी के कारण प्रॉब्लम आई है तो डियर ये वीडियो जो है आप ही के लिए है। चलिए देखते हैं कि थर्ड पार्टी के साथ में आपके पार्टनर का डेली अपडेट क्या है, क्या निकल के आता है। ओके, क्या चल रहा है, जो सिचुएशन दिखेगी डियर वो हम देख लेंगे कि इस थर्ड पार्टी के साथ में आपके पार्टनर की सिचुएशन क्या है, क्या सिचुएशन चल रही है। डियर, यहाँ पर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स है। मैं दो तरफ कार्ड निकालूंगी क्योंकि मैं दो एनर्जीज को लेना चाहूंगी कि पता चल सके कि थर्ड पार्टी के साथ में आपके पार्टनर की सिचुएशन क्या है। ठीक है, एक तरफ तो बहुत हैप्पी हैप्पी चीजें दिखाई दे रही है, कहीं ना कहीं इस थर्ड पार्टी के साथ में पॉजिटिव चीजें हो रही है। और डियर, एक पार्टनर जो है उनकी लाइफ जो है टावर मोमेंट से चल रही है, आप कार्ड्स देख रहे हैं, सामने कार्ड्स निकल रहे हैं कि टावर मोमेंट से चल रही है। यहाँ पर किसी फैमिली ने हो सकता है कि इस पार्टनर की मैरिज जबरदस्ती करा दी है आपके पार्टनर की। देखिए निकल आई ना वो एनर्जी। हो सकता है कि इस पार्टनर के लाइफ में कोई तो इन्वॉल्व है जिसने जबरदस्ती आपके पार्टनर को कहीं और इन्वॉल्व कर दिया है। तो ये थर्ड पार्टी जो है आपके पार्टनर की फैमिली हो सकती है जिसने आपके पार्टनर को कहीं और इन्वॉल्व कर दिया है। पर डियर जहां पर भी ये पार्टनर है वहां पर ऐसा दिख रहा है। ओके डियर, चलिए कार्ड्स निकल चुके हैं। मैंने दो एनर्जी निकाली है, ये एनर्जी को हम बाद में देखेंगे, ठीक है, इसे साइड कर देते हैं और ये वाली एनर्जी को हम देख लेते हैं कि क्या एनर्जी निकलती है, ठीक है। यहाँ पर कार्ड्स जो है वो बता रहा है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन हो सकते हैं आप या आपके पार्टनर, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस हो सकते हैं। जो भी आपका जोडियक साइन है आप देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पर सन की एनर्जी आई है डियर, पॉजिटिव चीजें दिख रही है और यहाँ पर किसी का प्रपोजल जो है वो कहीं ना कहीं ठुकराया गया है। हो सकता है कि आपके पार्टनर जो हैं अभी बहुत उदास हैं, बहुत ज्यादा सैड हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि शायद वो आपका जो प्रपोजल था, जो आपके साथ में रिश्ता था, वो एक्सेप्ट नहीं कर पाए, इसलिए थोड़ा सा आपके पार्टनर जो है कभी-कभी गिल्ट फील करते हैं। यहाँ पर कोई मैरिज से रिलेटेड हो सकता है कि इनके घर वालों ने कहीं ना कहीं आपके पार्टनर की कोई मैरिज कर दी है, तो वो वाली सिचुएशन दिख रही है। लव मैरिज के अगेंस्ट थे फैमिली वाले। और डियर ये देखिए यहाँ पर आपके पार्टनर जिसके कंट्रोल में थे उसके कंट्रोल के कारण आपके पार्टनर ने ये सारी चीजें की है। यहाँ पर ऑफर भी जो है आपको देना चाह रहे थे, पर डियर इस थर्ड पार्टी के इन्वॉल्व होने के कारण आपके पार्टनर की जो विश फुलफिलमेंट थी, जो वो इच्छा थी, वो कहीं ना कहीं अधूरी रह गई है। देखिए ना, ये कप का कार्ड बता रहा है, एट ऑफ कप्स। बहुत ज्यादा ऐसी एनर्जी दिख रही है कि ये पार्टनर जो है अभी बहुत गिल्ट फील कर रहे हैं, बहुत ज्यादा सैड फील कर रहे हैं। टू ऑफ वॉन्ड है, रास्ता ढूंढ रहे हैं, दो राहे पर खड़े होकर यूं समझ लीजिए कि आपके पार्टनर किसी बात को लेकर रास्ता ढूंढ रहे हैं, किसी चीज की एंडिंग हो रही है, ठीक है। तो कार्ड्स आपको सारे दिख रहे होंगे डियर। ओके, यहाँ पर डेथ का कार्ड है, लास्ट कार्ड हमारे पास में डेथ का कार्ड आया है। चलिए बॉटम की एनर्जी देख लेते हैं डियर कि बॉटम की एनर्जी यहाँ पर क्या है। बॉटम की एनर्जी अगर देखी जाए दोनों ही एनर्जीज के लिए तो यहाँ पर सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, हर्मिट मोड पर जा चुके हैं और कप इनको देना है, सेलिब्रेशन ये चाहते हैं और यहाँ पर है कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन करना चाहते हैं। आप देख पा रहे हैं कार्ड्स क्या बता रहे हैं। बॉटम की एनर्जी है दोनों ही डेक, दोनों ही एनर्जीज के लिए। ये देखिए क्या एनर्जी निकली है। यहाँ मैं आपको बताऊं तो सबसे पहले तो आपके पार्टनर इस सिचुएशन से, जो भी सिचुएशन है, चाहे यहाँ पर ये हैप्पी फील करते हों, चाहे फैमिली के कारण इनको एडजस्ट करना पड़ रहा है, ठीक है, पर सिचुएशन एंड हो रहा है। यहाँ पर लास्ट कार्ड यही बता रहा है, एंड हो रहा है, किसी चीज का एंड होना है। देखिए अगर यहाँ पर सब कुछ पॉजिटिव है फिर एंड वाली बात क्यों आ रही है वो मैं आपको क्लियर करूंगी। आप देख पा रहे हैं कार्ड्स जो हैं काफी हद तक पॉजिटिव आए हैं। देखिए यहाँ पर ये पार्टनर जो है ऑफर कर रहे हैं, इन्होंने बैलेंस बनाया है किसी ना किसी तरह से, भले ही कोई कंट्रोलिंग एनर्जी आपके पार्टनर की जिंदगी में रही हो, पर डियर यहाँ पर ये कार्ड बता रहा है कि जिस भी, अ, इंसान के साथ में इनने शुरुआत करी है, एक फैमिली की, एक लव की, वहां पर पॉजिटिविटी तो है, ठीक है, लेकिन इस सब के होने के बावजूद आपके पार्टनर की जो विश फुलफिलमेंट थी वो कहीं ना कहीं अधूरी है। इसीलिए आपके पार्टनर जो है बहुत ज्यादा यूनिवर्स पर, डिवाइन पर ऐसा दिख रहा है, स्पिरिचुअल से कनेक्ट कर रहे हैं अपने आप को। और डियर ये दिख रहा है कि ये पार्टनर जो हैं ये ये चाह रहे हैं कि इनको जो यूनिवर्स ने कब दिया था वो ये कहाँ छोड़ आए हैं। तो आपके पार्टनर अभी बहुत कुछ सोच रहे हैं, बहुत कुछ समझ रहे हैं। इसी के नीचे ये कार्ड आया है गिल्ट का कार्ड। इनको बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा है, बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा है रातों को सो नहीं पा रहे हैं, किसी गलती को लेकर बहुत सोच रहे हैं। डियर ये कार्ड के नीचे ही ये कार्ड आया है और ये कार्ड यही बता रहा है कि आपके पार्टनर उस बारे में सोच रहे हैं कि जो यूनिवर्स ने, डिवाइन ने इनको कब ऑफर किया था, ये कप को कहाँ छोड़ आए हैं, कहाँ बहुत पीछे छोड़ आए हैं, उस बात को लेकर गिल्ट फील कर रहे हैं। यहाँ पर ये एनर्जी आ रही है। और डियर ये कार्ड बता रहा है कि ये पार्टनर जो हैं इस एनर्जी के साथ में अगर मैच किया जाए तो यहाँ पर ये पार्टनर को लग रहा है कि जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर वो एक एंड, एक नई शुरुआत चाहते हैं, एक एंड और एक नई शुरुआत। एंड वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जो भी कंट्रोलिंग एनर्जी थी, जिसके कहने से इन्होंने ज़बरदस्ती अपनी लाइफ को इस थर्ड पार्टी सिचुएशन में डाला है। हो सकता है कि परिवार ने इस तरह की स्थिति कर दी आपके पार्टनर की लाइफ की कि ये पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी के प्रेशर में रहने लगे। हो सकता है, देखिए, क्योंकि मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि ये थर्ड पार्टी ने कुछ तो ऐसा ड्रामा क्रिएट करा है कि आपके पार्टनर को या तो पता ही नहीं था, यूं समझ लीजिए कि आपके पार्टनर को बिल्कुल पता नहीं था कि ये थर्ड पार्टी जो है आपके पार्टनर का रिश्ता कहीं और अरेंज कर रही है या कोई और को लेके आ रही है, ये आपके पार्टनर को बिल्कुल भी नहीं पता था। और हकीकत ये थी कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को बहुत मानते हैं, बहुत ज़्यादा इसके कंट्रोल से चलते हैं, इसी का फ़ायदा इस थर्ड पार्टी ने उठाया है। और डियर इस फायदे को उठाकर ये थर्ड पार्टी जो है वो काफ़ी हद तक दिख रहा है कि इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर की ज़िंदगी में किसी और को लाकर बिठाल दिया है। तो काफ़ी लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है, या फिर आपके पार्टनर ने लाकर आपकी ज़िंदगी में किसी और को बिठाल दिया है, ऐसी सिचुएशन क्रिएट करी है। पॉजिटिव रहते हैं, उसके साथ में बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं और आपको इस तरह का बताते हैं कि आपको अगर रहना है तो आप वहाँ पर रह सकते हैं, पर डियर आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। तो आपके लिए तो यहाँ पर बहुत अ, ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है कि आपको आपके पार्टनर जो है ना उनका किसी और के साथ में अफेयर था, ये आपको पता था। और कुछ लोगों के पार्टनर तो बहुत ज़्यादा सेपरेशन काफ़ी महीने चला है, काफ़ी महीने सेपरेशन चला है, उसके बाद में आकर उन्होंने ये कह दिया कि भाई मैं तो किसी और रिलेशनशिप में जा चुका हूँ और मैं ब्रेकअप कर रहा हूँ। तो यहाँ ये वाली एनर्जी भी हुई है कुछ लोगों के साथ में कि आपके पार्टनर ने इस तरह का कहा है और ये पार्टनर हमेशा आपको कहीं ना कहीं माइंड से चले हैं, क्योंकि इन्होंने ऐसा कुछ करा है कि इन्होंने ब्लेमिंग गेम खेला है, ब्लेम करा है आप पर कि आप इनकी बदनामी कर रहे हो, आप इनको कहीं ना कहीं हर्ट कर रहे हो, आप दुनिया समाज के सामने इनको बुरा बता रहे हो। अगर आप चाहो तो एडजस्ट कर सकते हो, आप चाहो तो रह सकते हो इनके साथ में, पर आप ऐसा नहीं कर रहे हो। तो वाकई में कोई भी नहीं करना चाहेगा जिस तरह की आपके पार्टनर की डिमांड है, सोच है। ये चाह रहे हैं, एक तरफ देखिए कितने पॉजिटिव कार्ड है, यहाँ पर देखिए पॉजिटिव कार्ड है, यहाँ पर नेगेटिव कार्ड्स आए हैं, एक ही कार्ड है जो पॉजिटिविटी को बता रहा है। पर डियर आपके पार्टनर क्या कर रहे हैं, आपकी तरफ भी देख रहे हैं, उधर भी देख रहे हैं। तो ये एक साथ जो पार्टनर चाह रहे थे कि थर्ड पार्टी के साथ में जो इन्होंने रिलेशन बना लिया है, चाहे वो प्रेशर से बनाया हो, चाहे किसी की कंट्रोलिंग एनर्जी के कारण बनाया हो, पर डियर उस एनर्जी में आपके पार्टनर ये चाहते हैं कि आप इसको अपना लें, इस पार्टनर के साथ में एक रिलेशन में आ जाएं, आप इसका कप जो है वो ठुकराएं नहीं। तो यहाँ पर आपके पार्टनर की एनर्जी ऐसी दिख रही है। हालांकि यहाँ पर ये हैप्पी फील करते हैं, इसके साथ में भी इंजॉय कर रहे हैं, हैप्पी फैमिली बनाए हैं, बैलेंस है, पर इनकी कुछ विशेज है जो विश पूरी नहीं हो पाई है, उसके लिए रिग्रेट फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा गिल्ट फील हो रहा है, इनको पछता रहे हैं, ऑफर को इन्होंने जो ठुकरा दिया उस बारे में सोच रहे हैं। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर प्रेयर भी कर रहे हैं, स्पिरिचुअल होते दिख रहे हैं, प्रार्थना की जा रही है कि किसी तरह से आप जो है इनकी ज़िंदगी से ना जाएं। मतलब है कि दो चीज़ों को लेकर ये पार्टनर जो है ना डिसीजन ले रहे हैं डियर। अगर आप देखें तो ये पार्टनर जो है दो चीज़ों को लेकर डिसीजन लेते हुए मुझे दिख रहे हैं। ये चाहते हैं कि आप भी आ जाओ, है ना, और एंड तो करना चाहते हैं। तो ये किस चीज़ का एंड करना चाहते हैं, जो आप दोनों के बीच में जो सेपरेशन चल रहा है, जो गिल्ट वाली एनर्जी है, आपको भी ऐसा लगता है कि ये पार्टनर ने आपके साथ में अच्छा नहीं किया, तो ये चाहते हैं कि आप सारी चीज़ों को भूल जाएं, सारी चीज़ों को भूल कर आप एंड कर दें उन चीज़ों का। और एक तरह से ये पार्टनर जो है यहाँ से आपको ये कह रहे हैं कि आप मूव ऑन करके गए थे, मुंह मोड़ के गए थे, तो आप आ जाओ। तो बुलाना चाहते हैं आपको, अपनी ज़िंदगी में लेके आना चाहते हैं। और डियर इनको पता है कि आप जो है नहीं आएंगे। अभी आपके पार्टनर की बात करी जाए तो ये अवेकन हो रहे हैं, कहीं ना कहीं इनको कुछ चीज़ें समझ आ रही है। आपको आपके पार्टनर देखिए ना कप ऑफर करना चाहते हैं, पर डियर इनकी सोच खराब है। ये जिस भी थर्ड पार्टी में इन्वॉल्व हो गए, चाहे इन्होंने आपको ये बोला हो कि भाई मैं क्या करता, मेरे फैमिली वालों ने ज़बरदस्ती मुझे वहाँ पर धकेल दिया, मुझे शादी करनी पड़ी, मुझे वो रिश्ता निभाना पड़ा, चाहे वो खुश रह रहे हो, सेलिब्रेशन मना रहे हो, पर डियर वो आपको एक्सक्यूज तो देंगे, वो आपसे कम्युनिकेशन तो करेंगे, वो आपको बताना चाहते हैं कि इनकी लाइफ में हो क्या रहा है, क्या चीज़ें चल रही है इस थर्ड पार्टी के कारण। कुछ लोगों के पार्टनर जो हैं हैंग्ड हैं डियर, यहाँ पर उनको बहुत देर में समझ में आती है कि सिचुएशन को कैसे हैंडल करना है। यहाँ पर आपके पार्टनर जो हैं आपका और इनका रीयूनियन चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, एक होना चाहते हैं। तो डियर ये एनर्जी दिख रही है इस डेक में कि ये वाली एनर्जी तो बता रही है कि आपके लाइफ में जो पार्टनर था थर्ड पार्टी के साथ में वो हैप्पी है डियर, कहीं ना कहीं खुशियां मना रहे हैं, कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा है उनके एनर्जीज में कि बैलेंस करके चल रहे हैं आपके पार्टनर। और ये थर्ड पार्टी बहुत कंट्रोल करती है, बहुत ही ज़्यादा आपके पार्टनर को अपनी तरफ रखना उनको पसंद है, आपके अपने पा, आपके पार्टनर को अपने हिसाब से चलाना पसंद करती है। और डियर ये आपके पार्टनर को इस तरह रखी है कि आपके पार्टनर जो हैं आपकी याद को भूल जाएं, आपकी याद उन्हें ना आए। तो ये एनर्जी है। चलिए हम दूसरे जो हमने कार्ड निकाले थे ये वाले, इनको भी देखते हैं कि इसमें क्या एनर्जी आई है। अभी तो आपने देखा कि यहाँ पर तो पॉजिटिव दिख रहे हैं, बस आपको भी रखना चाहते हैं, किसी चीज़ का एंड भी करना चाहते हैं। चलिए हम दूसरे कार्ड निकालते हैं। चलिए देखते हैं कि दूसरे कार्ड क्या बता रहे हैं, क्या चीज़ है आपके पार्टनर की लाइफ में, क्या है चल रहा थर्ड पार्टी के साथ में। डियर यहाँ पर कार्ड्स आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर आपके पार्टनर कोई तो डिसीजन आपको देना चाह रहे थे। हो सकता है कि ये इंतजार कर रहे थे किसी तरह के शादी, किसी तरह के रिलेशनशिप का, है ना। तो डियर यहाँ पर शायद जस्टिस नहीं कर पाए आपके पार्टनर, जो आपसे वादा किया था आपके पार्टनर ने वो नहीं निभा पाए। आप दोनों का जो कनेक्शन था, जो लविंग वाला रिश्ता था, उसके बीच में ऐसा दिख रहा है कि थर्ड पार्टी ने बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कहीं ना कहीं बढ़ा दी है। देखिए आप कार्ड्स देख के आपको अंदाजा हो जाएगा कि यहाँ पर क्या सिचुएशन है, ठीक है। और डियर यहाँ के सिचुएशन के हिसाब से अगर आप देखें तो ये कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके पार्टनर जो हैं हंड्रेड परसेंट यहाँ से मूव ऑन होना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि यहाँ से जल्द से जल्द निकल जाएं और किसी न किसी तरह से वो प्रेयर कर रहे हैं यूनिवर्स से, डिवाइन से। और डियर अभी बहुत कुछ बाकी है आपके पार्टनर के दिमाग में। इस थर्ड पार्टी के साथ में आपके पार्टनर की सिचुएशन की बात करी जाए तो डियर अभी आपके पार्टनर इंतजार कर रहे हैं किसी ऐसे लम्हे का, किसी ऐसे पल का जहां वो बैलेंस कर सकें।
तो डियर यहाँ पर बैलेंस करना चाहते हैं आपके पार्टनर और जस्टिस करना चाहते हैं। तो डियर यहाँ पर आपके पार्टनर ने आपके साथ में जो बैलेंस नहीं बनाया, आपके होते हुए ये कहीं और भाग रहे थे, आपके होते हुए ये आपको नहीं देख रहे थे, किसी और जगह पर इनका निशाना था। तो डियर यहाँ पर ये चीज़ें क्लियर तरीके से दिख रही है कि ये पार्टनर जो है बहुत ज़्यादा पैशनेट होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा फायर एनर्जी में आने वाले हैं और डियर इनकी एनर्जी ऐसी रहने वाली है कि ये आपको कोई कमिटमेंट, किसी तरह का कोई फैमिली ऑफर ये आपको दे सकते हैं। डियर जस्टिस आपके साथ में करना चाहेंगे क्योंकि यहाँ पर थर्ड पार्टी के साथ में आपके पार्टनर को टावर मोमेंट का सामना करना पड़ रहा है, बहुत बर्डन उठाना पड़ रहा है। आपके पार्टनर सोच रहे हैं कि ये थर्ड पार्टी जो है इसके लाइफ में कभी सुकून क्यों नहीं रहता है। आपके पार्टनर को भी लगता है आपके साथ में जब आपके पार्टनर रहते थे तो बहुत खुश रहते थे, बहुत सुकून फील करते थे, पर डियर ये थर्ड पार्टी के आ जाने से आपके पार्टनर को लगने लगा है कि सुकून चैन जो है वो कहीं ना कहीं खो गया है। और डियर थर्ड पार्टी जो है, थर्ड पार्टी जो है ना बहुत ज़्यादा आपके पार्टनर को इस तरह परेशान कर रही है कि आपके पार्टनर के होश उड़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि दो दिन से ये एनर्जी आ रही है कि थर्ड पार्टी जो है आपके पार्टनर के पीछे हाथ धो के पड़ गई है। डियर यहाँ पर टावर मूवमेंट क्रिएट कर रही है ये थर्ड पार्टी। पार्टनर को बहुत बुरा लग रहा है। आपकी तरफ कोई स्टेप लेने का सोचते हैं या आपके बारे में मन में सोचते ही हैं कि अचानक से उनकी लाइफ में बर्डन आ जाता है, अचानक से उनकी लाइफ जो है दिक्कतों से भर जाती है। बस आपके पार्टनर जो है अच्छा चाहते हैं, पर डियर यहाँ अच्छा नहीं हो पा रहा है। टावर मोमेंट है तो आपको मैं बता दूं कि इस थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच में एक सेपरेशन हुआ है। हो सकता है सडनली कोई ऐसी बात हुई है इस थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच में जहां पर बहुत ज़्यादा ब्रेकअप, बहुत ज़्यादा झगड़ा वाली सिचुएशन दिख रही है। पार्टनर से नो कांटेक्ट हो गया है थर्ड पार्टी का। बहुत बंधा फील कर रहे हैं आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के साथ में। उन्हें लग रहा है कि थर्ड पार्टी के साथ में जो उनकी फाइट हुई है, जो झगड़ा हुआ है, वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा इशू हो गया है। और डियर यहाँ पर आपके पार्टनर जो लव है, जो रिलेशन है, उसको याद कर रहे हैं, उसको फील कर रहे हैं, क्योंकि पहले क्या था, इस थर्ड पार्टी के कारण ये आपके प्यार को, आपके लव को, आपके अंदर जो फीलिंग्स है उनको नहीं देख पा रहे थे। अभी क्या हो रहा है, अभी आपके पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी की जो एनर्जीज है उसमें से निकलना चाहते हैं। बहुत कुछ बुरा चल रहा है, बहुत बर्डन ले रहे हैं आपके पार्टनर, यानी आपके पार्टनर को जो है ना घबराहट हो रही है, एक तरह से बोला जाए तो घबराहट हो रही है। ये कार्ड बता रहा है कि आपके पार्टनर डिसीजन लेना चाहते हैं, आपको अब जस्टिस देना चाहते हैं। अब बहुत हो गया, ये थर्ड पार्टी का जो भी चीजें चल रही थी ना, ये बहुत हो गया, इसने बात बात में बहुत होश उड़ा दिए हैं आपके पार्टनर के। पर डियर अब आपके पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी के बातों में नहीं आने वाले हैं। अब आपके पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी से दूरी बनाने वाले हैं।
और डियर हंड्रेड परसेंट ये चीज़ें दिख रही है कि आपके पार्टनर जो हैं आपके बारे में भी सोच रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर लवर्स का कार्ड आया है। आपके पार्टनर आपके साथ में जस्टिस भी करना चाहते हैं, लवर्स के साथ साथ जस्टिस भी आया है। तो ये कार्ड यही बता रहा है कि ये पार्टनर अब जस्टिस करना चाहते हैं, एक ऐसी सिचुएशन बनाना चाहते हैं जिसमें आप और ये हो। तो यहाँ पर ये अपनी गलतियों को सुधारना भी चाहते हैं, अपने डिसीजन को लेकर सीरियस हैं, बर्डन ले रहे हैं डियर, किसी बात का बहुत ज़्यादा बर्डन ले रहे हैं आपके पार्टनर, वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। थर्ड पार्टी के साथ तो अच्छी नहीं चल रही है, बिल्कुल नहीं अच्छी चल रही, दोनों के बीच में पट नहीं रही है, दोनों अलग-अलग दिशा में भाग रहे हैं। तो डियर यहाँ पर हमारा टॉपिक है कि थर्ड पार्टी के साथ में आपके पार्टनर का डेली अपडेट क्या है। तो आप देख पा रहे हैं कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं चल रहा है और आपके पार्टनर और आपको भी बहुत मुश्किल होगा इस थर्ड पार्टी का जो भी बिहेव है, थर्ड पार्टी की जो करनी है वो आपको देखकर बहुत तकलीफ होने वाली है। ओके डियर, तो ये है third party daily update. I hope आपको third party daily update अच्छा लगा होगा, कुछ ना कुछ गाइडेंस, कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिली होगी डियर। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू.